नमस्कार, मैं हूं Pawan Tyagi, राजनीतिक विश्लेषक। इस समय पूरे देश में Uttar pradesh के हाथरस की एक घटना को लेकर काफी आक्रोश है। मीडिया, सोशल मीडिया, आम जन सभी इस बात को लेकर आक्रोशित हैं कि किस तरह से एक परिवार की बेटी की निर्मम हत्या कर दी गई। जी हां, हत्या कर दी गई, लेकिन उस हत्या में किस तरह से राजनीति की जा रही है, उस हत्या को सामूहिक बलात्कार बताकर और उसका राजनीतिकरण करने में कांग्रेस और कांग्रेस के सहयोगी लोग, वामपंथी दल, बिकाऊ मीडिया और किस तरह से वामपंथी दलों की एक पूरी टीम, जिसमें वो लिबरल्स हैं, जो मोमबत्ती गैंग हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग वाले हैं, वो सब के सब एकदम एक्टिव हो गए हैं। और ऐसा लग रहा है, इस तरह से प्रेषित किया जा रहा है, इस तरह से प्रोजेक्ट किया जा रहा है घटना को कि जैसे सबसे ज्यादा कानून व्यवस्था की अगर कहीं हालत खराब है तो वो Uttar pradesh में है। और इस तरह से उस घटना को लेकर Rahul gandhi और प्रियंका गांधी भी आक्रोशित दिखाई दे रहे हैं, धक्का मुक्की कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वहां जाकर के हम न्याय दिलाएंगे। जबकि इस घटना के साथ ही हमने देखा है कि किस तरह से बाकी देश में जो घटनाएं हो रही हैं उस पर ये कांग्रेसी मौन रहते हैं। Uttar pradesh की अगर बात करें, मैं इस घटना को जायज या नाजायज नहीं ठहरा रहा हूं। किसी भी लड़की के साथ यदि कुछ भी हुआ है, उंगली भी किसी ने लगाई है तो वो गंभीर अपराध है। उसकी मौत हुई है, उसकी जांच होनी चाहिए, एसआईटी गठित की गई है, उसकी रिपोर्ट एक हफ्ते के अंदर आएगी। लेकिन जिस delhi के सफदरजंग हॉस्पिटल में वो लड़की अंतिम समय तक भर्ती थी, वहां तीन डॉक्टरों के पैनल ने उसकी जांच की है और मौत किस कारण हुई जब ये लिखा है तो उसमें लिखा है कि लड़की के कूल्हे और गर्दन की हड्डी टूटी हुई थी, जिससे उसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही थी, उसके कारण उसकी मौत हुई है। डॉक्टरों से जब ये पूछा गया है और रिपोर्ट में भी उन्होंने बताया है मीडिया को कि लड़की के साथ बलात्कार की कोई पुष्टि नहीं हुई है। जी हां, बलात्कार की कोई पुष्टि नहीं हुई है। ये जांच यहां सफदरजंग अस्पताल में भी हुई और ये जांच जब पहले भर्ती वो हुई है आ, Uttar pradesh के अस्पताल में, वहां भी डीएम को जो उन्होंने बयान दिए हैं तब भी इस बात को, घटना को जिक्र नहीं किया कि कोई बलात्कार जैसी बात हुई है। लेकिन बाद में इस घटना में राजनीति हुई और उस लड़की से बयान दिलवाने की कोशिश की गई कि उसके साथ बलात्कार हुआ है। ये जांच का विषय है, लेकिन विषय यह है कि यह तक भी कहा गया कि लड़की की जीभ काट दी गई, जबकि वो लड़की बोलती हुई वीडियो में दिख रही है और उसने मीडिया में भी ये बयान दिया है और सोशल मीडिया तक पे उसका वो बयान वायरल है। इस घटना से यह पता लगता है कि कांग्रेस, वामपंथी और कुछ धार्मिक उन्माद फैलाने वाले लोग, कुछ हिंदुओं को जाति के नाम पर बांटने वाले चंद्रशेखर रूप रावण जैसे लोग कैसी राजनीति करते हैं, कि वो एक देश के लिए आगे आने वाले समय के लिए खतरनाक सिग्नल है। जी हां, मैंने ये इसलिए कहा कि Uttar pradesh में दो जगह घटना होती है, एक होती है हाथरस में, एक होती है Uttar pradesh के ही Balrampur में। दोनों जगह लड़कियां दलित हैं, लेकिन Balrampur में जो आरोपी हैं, जिनके ऊपर सामूहिक रेप का आरोप है, उनमें से एक शादी शाहिद है, एक का नाम शाहिल है। शाहिद और साहिल के खिलाफ एफआईआर दर्ज है, लड़की की मौत हो चुकी है, उस लड़की के भी शरीर का निचला भाग काम नहीं कर रहा था। बावजूद इसके ना तो चंद्रशेखर उर्फ रावण, ना तो प्रियंका, ना तो Rahul gandhi, ना तो सोनिया का कोई ट्वीट, ना आम आदमी का कोई बात, ना कोई वामपंथी दल, ना कोई प्ले कार्ड वाले, ना कोई टुकड़े टुकड़े गैंग और ना तक जैसे चैनल वाले। कोई चैनल यहां नहीं गया, जबकि Balrampur Uttar pradesh में बहुत ज्यादा दूर नहीं है इस हाथरस से। लेकिन आप देखिए कि एक जगह हाथरस में घटना होती है तो लड़की के नाम के साथ वाल्मीकि लगा दिया जाता है, दूसरी जगह घटना Balrampur में होती है, वहां लड़की का नाम तक नहीं बताया जाता है। दूसरी आप साजिश देखिए कि ये जो हाथरस की घटना है, इसमें एक लड़की का फोटो वायरल किया गया ये बताकर कि ये वो मनीषा है जिसके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ और इसकी गर्दन तोड़ दी गई, इसकी जीभ काट दी गई, इसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई। ये मनीषा के पिताजी सामने आते हैं और वो बताते हैं कि मेरी लड़की जिसका पूरा नाम मनीषा यादव है, हम चंडीगढ़ में रहते हैं, ये मनीषा यादव की दो साल पहले गंभीर बीमारी के कारण मौत हो गई थी। मैं उन गमों को भुलाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये AajTak जैसे चैनल और सोशल मीडिया और ये वामपंथी दल, लिबरल गैंग और ये कांग्रेस मेरी बेटी की फोटो को वायरल करने में लगे हुए हैं। वो फोटो जो उसने दो साल पहले मृत्यु के पहले खिंचवाई थी, उसको ये कहते हुए कि इस लड़की के साथ गैंगरेप हुआ है और इसकी हत्या कर दी गई, ये हॉस्पिटल में भर्ती है। आंदोलन किए जा रहे हैं। लिबरल गैंग उसी फोटो को लेकर फोटो खिंचवा रहा है और सोशल मीडिया पे शेयर कर रहा है। आखिर क्यों एक नकली फोटो की जरूरत उनको क्यों पड़ी? क्योंकि उसमें वो चेहरा उनको सूट करता है जो आ, मासूमियत को दिखाता है, और वो लड़की का फोटो नहीं था जो हॉस्पिटल में भर्ती थी। ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे नकली तरह से, और ये इतना भूल गए कि उस मोहनलाल यादव पर क्या बीतेगी जिसकी दिवंगत हुई बेटी को आज ये कांग्रेसी और लिबरल वामपंथी दल और बिकाऊ मीडिया बदनाम करने में लगा हुआ। आप सोच रहे होंगे कि मैं इस घटना का जिक्र, ये तो सब जानते हैं, लेकिन मैं क्यों कर रहा हूं? मैं इसलिए कर रहा हूं कि मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस देश में कांग्रेस एक बहुत गहरी साजिश पर काम कर रही है और इस देश में वो चाहती है कि यहां धार्मिक उन्माद फैले, और अपनी राजनीति चमकाने के लिए वो हिंदुओं को भी जातियों में बांट देना चाहती है। पिछले सत्तर साल से जो कांग्रेस ने खेल खेला, वो उस खेल को अब और भयानक तरीके से खेलने के मूड में है और इस समय उसके साथ मीडिया, सोशल मीडिया और कई अन्य दल भी मिल गए हैं। एक ऐसा गठजोड़ जो पहली बार खुलकर के सामने आ रहा है वो है वामपंथी दल, लिबरल्स, बॉलीवुड, इसमें लेखक, कलाकार, कांग्रेस और कुछ अपने को दलितों के मसीहा बताने वाले चंद्रशेखर रूप रावण जैसे लोग। आपको ध्यान होगा पिछले दिनों प्रियंका गांधी इस चंद्रशेखर रूप रावण से हॉस्पिटल में मिलने गई थी। ये समझौता हुआ है दोनों के अंदर कि यहां पर हिंदुओं को बांटने का काम किया जाए ताकि हम सत्ता में आ सकें। तो ये चंद्रशेखर रूप रावण की IT cell काम कर रही है और किस तरह से युवाओं के द्वारा सोशल मीडिया के माध्यम से वो अपनी नाम, जाति और अंबेडकर जी का, बाबा साहब का फोटो लेकर के अपने वो प्रोफाइल में लगा करके और किस तरह से जहर बालने का काम कर रहे हैं। ये खेल चल रहा है इस समय भीम मीम के नाम पर। ये खेल चल रहा है कि किस तरह से लोगों को धार्मिक उन्माद और जाति में बांटा जा सके। आप देखिए कि ये जो चंद्रशेखर रूप रावण है, कहने को ये दलितों का मसीहा बनता है, लेकिन ये दलितों का मसीहा Balrampur की घटना में दलित बेटी के साथ ही गैंगरेप और उसकी हत्या हुई है, वहां नहीं जाएगा, ना ही गया है, ना ही ऐसी किसी घटना में आज तक जाएगा जहां दोषी, जिन पर दोष है, जो अपराधी हैं, वो अगर मुसलमान है। ये दलितों का मसीहा कैसा है जो ये अपराधियों का धर्म देख करके जाता है। अगर अपराधी हिंदू हैं तो ये पूरे लाव लश्कर के साथ मीडिया को लेकर वहां पहुंच जाएगा, ये दिखाने की कोशिश करेगा कि मैं दलितों के साथ हूं। लेकिन अगर इसी में अपराधी मुसलमान सिद्ध हो जाए, पता चल जाए, तो ये मौन हो जाता है। और यही काम कांग्रेस कर रही है कि अगर इनको पता लगे कि अपराधी मुसलमान है तो Sonia Gandhi, प्रियंका गांधी, Rahul gandhi मौन, लिबरल मौन, वामपंथी मौन। आखिर क्यों? क्या अपराधी का कोई धर्म होता है? क्या आतंकी का कोई धर्म होता है? शायद कांग्रेस के हिसाब से होता है। तभी मैं आपको पिछली कुछ हिस्ट्री बताता हूं कि ये कांग्रेस ने वास्तव में इस देश को बांटने के लिए यहां मुसलमानों का कैसा इस्तेमाल किया और तुष्टीकरण की राजनीति की है। इस, आप देखिए, जब इस देश की आज़ादी के लिए ये बात चल रही थी तभी देश का बंटवारा धर्म के आधार पर किया गया और तुष्टीकरण के कारण पाकिस्तान दे दिया गया। दूसरा आपको बताऊं, सात नवंबर 1916 को जवाहरलाल नेहरू की शादी होती है तीन भाषाओं में कार्ड छपते हैं शादी के, एक अरबी, एक फारसी और एक अंग्रेजी में। हिंदी में कार्ड नहीं छपता, जबकि आपको पता है हम सब शादियों में गणेश जी की मूर्ति, कुछ श्लोक ऐसे लिखते हैं, लेकिन ये जवाहरलाल नेहरू ने नहीं किया, ना कमला नेहरू की शादी में ये हुआ। उसके बाद सोमनाथ मंदिर की जब बात आ रही थी तो उसके जीर्णोद्धार के लिए उसका भी विरोध जवाहरलाल नेहरू ने किया। उसके बाद वंदे मातरम को राष्ट्रगान बनाने की बात हुई तो भी जवाहरलाल नेहरू ने इसका विरोध किया। 7 नवंबर 1966 को गो हत्या पर प्रतिबंध लगे, इस बात को लेकर के संसद पर प्रदर्शन करने के लिए देश का साधु समाज इकट्ठा हुआ। वहां इंदिरा गांधी ने गोली चलाई, छह साधुओं की निर्मम हत्या कर दी गई। इस पर कांग्रेस को कतई आपत्ति नहीं हुई। उसके बाद आप देखेंगे कभी भी कांग्रेसी, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू रहे हों, फिर इंदिरा गांधी रही हो, अब sonia gandhi है, अब उसके Rahul gandhi, प्रियंका गांधी हैं, कभी भी दीपावली पर आप उनको दिया जलाता नहीं देखेंगे, कभी भी नवरात्रि पर कन्या जमाते नहीं देखेंगे, कोई त्योहार नहीं मनाते वो। इसी तरह वो कभी भी राम मंदिर के समर्थन में खड़े हुए दिखाई नहीं दिए। बाबरी मस्जिद ढांचा क्यों टूट गया, उसके लिए जरूर उन्होंने वकीलों की फौज खड़ी कर दी और कोशिश की कि वो ढांचा खड़ा रहे, लेकिन जब वो टूट गया तो उसके लिए टेसुएं बहाने का काम उन्होंने हर साल 6 दिसंबर को किया और उसकी बरसी मनाई। आप देखिए कि यही कांग्रेस है जिसने हिंदू आतंकवाद का नया शब्द गढ़ा और आ, स्वामी असीमानंद और प्रज्ञा ठाकुर जैसे संत और कर्नल पुरोहित को भी उन्होंने जेल में डाला ताकि हिंदुओं को आतंकवादी सिद्ध किया जा सके। ये बहुत ही भयंकर खेल उसने किया और वहीं सीएए के विरोध पर वो हमेशा ऐसा दिखाने की कोशिश करते रहे देश के मुसलमानों को भड़काकर कि आपको ये कानून बाहर कर देगा, उनके साथ खड़े दिखाई दिए। आखिरकार क्यों ऐसा करती है कांग्रेस? क्यों केवल उसको मुसलमानों की चिंता है, हिंदुओं की चिंता बिल्कुल नहीं है? क्यों वो देश की जाति में बांटकर लोगों को अपना राज करने का सपना देख रही है? क्यों वो ऐसा करती है? देशवासियों को जरूर पूछना चाहिए। और आपको याद होगा कि जब पालघर में, जहां कांग्रेस की सरकार चल रही है, सोनिया के समर्थन से सरकार चल रही है, महाराष्ट्र के अंदर पालघर के अंदर लिंचिंग शब्द जो ये कांग्रेसी इस्तेमाल करते हैं, इसी लिंचिंग ने दो साधुओं की हत्या कर दी, लेकिन उस पर कांग्रेस मौन रहती है। वहीं अगर दादरी के अंदर अखलाक मारा जाता है पब्लिक के द्वारा, ये सारे कांग्रेसी, वामपंथी दल, लिबरल और सारे मीडिया वहां जाकर के धरना दे देते हैं, पूरे देश में बवाल मचा देते हैं। आखिर ये क्यों कि सेलेक्टिव ये अपनी राजनीति करेंगे? हिंदू मरेगा तो मौन रहेंगे, मुसलमान रहेगा तो पूरे देश में बवाल कर देंगे। आखिरकार मीडिया भी इनके साथ क्यों है, ये सोचने का विषय है। आप देखिए कि कांग्रेस डॉक्टर कफील खान एक डॉक्टर है जिस पर आरोप लगता है कि उसके भाषण के द्वारा वैमनस्य फैला, उसको जेल होती है, उसको छुड़ाने के लिए यूएन तक में चिट्ठी लिख देती है कांग्रेस, प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखते हैं और उसको अपने घर बुला करके उसके परिवार से मुलाकात करते हैं। ये क्या कहलाता है? ये ये कहलाता है कि ये देश में एक नया एजेंडा सेट करने में लगी हुई है कांग्रेस इस समय और वामपंथी दलों से मिलकर। ये केवल देश के मुसलमानों को एक मैसेज देना चाह रहे हैं कि अगर तुम अपराध करो, तुम गुंडई करो, तुम बलात्कार करो हिंदुओं के साथ, हम तुम्हारे बारे में मौन रहेंगे, कुछ नहीं कहेंगे। आपके खिलाफ कार्रवाई होगी तब हम हल्ला करेंगे, लेकिन अगर आप अपराध करते हो तो हम मौन रहेंगे। आप देखिए Balrampur में आरोपी जो हैं शाहिद और साहिल हैं, इसलिए Sonia Gandhi, प्रियंका गांधी, Rahul gandhi मौन, लिबरल मौन, वामपंथी मौन, तक जैसे चैनल मौन, ये नहीं बोलेंगे क्योंकि ये देश के मुसलमानों को एक मैसेज देना चाहते हैं कि हम आपकी हर गलत हरकत में भी आपके साथ हैं। लेकिन आप देखिए, अगर आतंकवादी भी हो बाटला हाउस में और वो मुस्लिम हो और वो मारा जाए, तो इनके बड़े लीडर कहते हैं कि Sonia Gandhi तो रात को सो नहीं पाई। क्यों? क्योंकि वो मुसलमान था। मुसलमान को लेकर एक इनको दिक्कत है। ये राजनीति बहुत घातक हो रही है और इस घातक राजनीति का विरोध इस देश में जब तक देशवासी नहीं करेंगे, ये सोशल मीडिया पर भी हम सतर्क रहेंगे, क्योंकि सोशल मीडिया पर देखिए कैसा एजेंडा सेट करते हैं। ये इसका ताजा उदाहरण हाथरस की घटना है। इन्होंने जीभ कटी बता दी, इन्होंने लड़की की कमर टूटी बता दी, इन्होंने कितने लड़की की झूठी तस्वीर दिखा दी और किसी की तस्वीर कहीं लगाकर कैसा प्रचारित किया और पूरा देश गुमराह हो गया। पूरे देश को गुमराह करने में ये शामिल हो गए। शुक्र है सोशल मीडिया है तो उस लड़की की बोलती हुई वीडियो भी हमारे पास आ गई। और प्रियंका गांधी का ट्विटर आप भी देख सकते हो, जिस ट्विटर हैंडल से उसने लड़की के हाथरस के जो लड़की है उसके पिता का वीडियो बनाया है, जिसमें पीछे से एक कांग्रेसी उसको स्क्रिप्ट बोलता जाता है कि तुम ऐसा बोल दो, ऐसा बोल दो, और वो पिता ऐसा बोल रहा है। ये बहुत खतरनाक खेल कांग्रेस कर रही है। ये वामपंथी दल और मीडिया बहुत भयंकर खेल कर रहा है। इसका विरोध होना चाहिए और हम देशवासियों को समझना चाहिए कि ये बहुत गलत हो रहा है और किसी भी बहकावे में नहीं आए। पहले धैर्य रखें, कानून को अपना काम करने दें। ये एक साजिश हो रही है देश को जाति और धर्म में तोड़ने की। साजिश का हर मोर्चे पर हम अपने तरीके से विरोध दर्ज करें। नमस्कार, वंदे मातरम।